दोस्तों, 2024 में 18 सितंबर से 14 ओक्टोबर तक पित्रिपक्ष चलेंगे. ऐसे में पित्रिपक्ष में अगर कौवा दे जाए मनुष्य को, ये एक संकेत तो समझो. आपके पूर्वज आपसे बहुत प्रसन्न है, कुछ खास लोगों को ही कौवा देता है. शुब संकेत, ये संक कभी किसी को मत बताना. दोस्तों, कौवा द्वारा बताये गए 14 शुब संकेत, कौवा एक ऐसा प्राणी है, जिसे अच्छे या बुरे की जानकारी उसके घटने के पूर्व हो जाती है. कावे को कई दिव्य शक्तियां प्राप्त हैं. वो पहले ही जान लेता है कि मनुष् हमारे समाज में चीर काल से कौवा को लेकर शुब अशुब शगुन अप्शगुन से जुड़ी बातों का उलेख किया जाता रहा है. शकुन शास्त्र में भी कौवा से जुड़ी अनेक रोचक जानकारियों का वर्नन मिलता है. इस वीडियो में हम आपको कौवा से संबंध अप्शगुन से जुड़ी कुछ बातों की जानकारी दे रहे हैं. दोस्तों, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखे ओम नमशिवाए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके इस बेल आइकॉन को जरूर प्रेस करें, तो आईए शुरू करते हैं. दोस्तों, नमबर एक, यात्र रोटी या मांस का टुकडा लिये हुए दिखाई देता है, तो ये आपकी कोई बड़ी इच्छा पूरी होने का संकेत है. दोस्तों, नमबर तीन, प्रातहकाल में कौवा आकर आपके पाव से स्पर्ष करके यदि जाता है, तो ये आपकी उन्नती और धन प्राप्ती का संक दोस्तों, नमबर चार, ऐसी मान्यता है, अगर कौवा भूमी को खोदता हुआ नजर आए, तो भारी लाब होता है. नमबर पांच, रास्ते में जाते समय, कौवा, यदि पेड की डाली पर बैठा हुआ दिखाई देता है, तो मनो वांचित फल मिलता है. दोस्तों, नमबर सुर्योदय के समय, आपके घर के सामने या घर की छट पर कौवा भूलता हुआ दिखाई देता है, तो ये आपकी प्रतिष्ठा तथा धन में वृद्धिका सूचक है. लेकिन शाम के समय, कौवा का छट पर आना या बोलना शुभ नहीं माना जाता. दोस्तों, नमबर साथ कौवा अपनी चोंच में किसी बिस्कुट का टुकडा लेकर उड़ता हुआ दिखाई पड़े, तो ये आपके लिए शुभ संकेत है. दोस्तों, नमबर आठ, यात्रा पर जाते समय, कौवा यदि मधुरवानी बोलता हुआ, आपकी दाहिनी तरफ से निकल जाए, और उसी पर सुनाई दे जाए, तो इसे स्त्री का संकेत माना गया है. दोस्तों, नमबर दस, अगर स्त्री के सर पर पानी का घड़ा रखा हो और उस पर कौवा आकर बैठ जाए, तो ये उस स्त्री के लिए शुभ संकेत है, इसे धन प्राप्ति का संकेत माना जाता है. दोस्तों, औ और नंबर 11, अगर कौवा मुह में रेत, अनाज, गीली, मिटी या फल, फूल भरकर आपके घर तक ले आए, तो ये अचानक होने वाला धन प्राप्ति का संकेत है, आपको कोई लौटरी भी निकल सकती है, ऐसा भी माना जाता है, आपके पूर्वज यानि पित्र बहुत प्र सन्न है, दोस्तों, नंबर 12, बैशाक के महीने में, जब कौवा किसी हरे भरे व्रिक्ष के ऊपर अपना घोसला बनाता है, तो इससे वर्षा के आने का संकेत मिलता है, दोस्तों, नंबर 13, रास्ते में आपको अगर कौवा एक दूसरे के मुह में भोजन देते हुए दिखा दोस्तों, अगर आपको ये संकेत मिले है, तो आप है भाग्यशाली, आप बहुत जल्द धनी होने वाले हैं, दोस्तों, साथ ही हम आपको बताएंगे कि पित्र पक्ष में ऐसा खाना, घर में कभी मत बनाना, पित्र दोश लगता है, पूरवज नाराज हो जाते हैं, पाप लगता है, और पित्र पक्ष के दोरान यह गलतियां तो कभी मत करना, आईए, शुरू करते हैं, दोस्तों, हिंदू पंचांग के अनुसार, भाद्रपद मास की पूर्णिमा तिथि पर पित्र पक्ष आरंब होते हैं, जो आश्विन मास की अमावस्या, जिसे सर्व पितरों अमावस्या भी कहा जाता है, इस बार पित्र पक्ष 18 सितंबर से आरंब होकर 14 ओक्टोबर को समाप्त होंगे, बच्चे बड़े सभी को पित्र पक्ष में कुछ ऐसी सावधानिया है, जो बर्थनी चाहिए दोस्तों, मान्यता है कि मृत्यू के देवता यमराज श् स्वजनों के यहां जाकर तरपन ग्रहन कर सके, पितरों भाद्रपद पूर्णिमा पर पित्र लोक से धर्ती पर आ जाते हैं, और 16 दिनों तक श्राद्ध, तरपन, पिंडदान ग्रहन करके सर्व पितरों अमावस्या की रात्रि को पित्र लोक चले जाते हैं, इसलिए ये 16 इन 16 दिनों में पितरों की आत्मा की शांती के लिए पिंड़ दान, श्राध्ध, तरपन कर्म किये जाते हैं, पितरों के लिए श्रध्धा से कुछ समर्पित करना ही श्राध्ध कहलाता है। कई नियम बताए गए हैं, अगर उन नियमों का पालन ना किया जाए, तो इससे पितर दोश लगता है, पितर देव नाराज हो जाते हैं। और पंच बल भी दी जाती है। लेकिन शास्त्रों में कुछ ऐसी चीजों के बारे में बताया गया है, जिन्हें पितर पक्ष के दोरान भूल कर भी नहीं खाना चाहिए। कुछ ऐसी चीजें हैं, जिनका ना तो पितर पक्ष के दोरान सेवन करना चाहिए, और ना ही पितरों को या ब्राहमनों को इन चीजों का भोग लगाना चाहिए। दोस्तों, ऐसे में हम जानते हैं, कौन सी ऐसी चीजें हैं, जिनका पितर पक्ष के दोरान भूल कर भी सेवन नहीं करना चाहिए। ओम नम शिवाए दोस्तों, बड़े बुज़ूर्गों द्वारा ब्राहमनों द्वारा आपने अधिकतर यही सुना होगा, कि पितर पक्ष के दोरान वही भोजन बनाए, वही भोजन का पितरों को या ब्राहमनों को भोग लगाए, जो पितरों को पसंद था, तब ही ही पि प्याज और लहसुन डालते हैं और पूर्वजों के पसंद के हिसाब से भोजन बनाकर ब्राह्मनों को वो भोजन करा देते हैं या फिर जिनके पितरों को नौन वेज पसंद होता है तो वे नौन वेज लेकर किसी जरूरतमंद व्यक्ति को पितरों के नाम से दान कर देते हैं जिससे उन्हें पितरों का आशीरवाद प्राप्त हो। दोस्तों, अगर आप भी ऐसा करते हैं, तो भूल कर भी ऐसी गलती आगे से ना करें। शास्तरों के अनुसार पितर पक्ष के दौरान प्याज, लहसुन, मीट और अंडे का सेवन भूल कर भी नहीं करना चाहिए। और पितरों के भोजन में भी इन चीजों का इस्तेमाल भूल कर भी नहीं करना चाहिए। शास्तरों के अनुसार भगवान विश्नु और महालक्ष उसके पश्चात ये पितरों को मिलता है और भगवान विश्णु और महालक्ष्मी जी के पूजन में प्याज, लहसुन, मीठ, अंडे का इस्तिमाल करना वर्जित बताया गया है। इसलिए इस बात का हमेशा ध्यान रखें। दान दे, श्राद्ध पक्ष के दोरान पितरों को जो भोजन बनाए वो बिना प्याज और बिना लहसुन तथा मीठ अंडे का होना चाहिए। ये सभी सामगरी शुद्ध भोजन में नहीं डालना चाहिए। घोर पाप लगता है, पित्र देव क्रोधित हो जाते हैं। ध्यान रखे, पित्र पक्ष के दोरान आप भी प्याज, लहसुन और मीठ अंडे का इस्तेमाल भूल कर भी ना करें। शराब आदी का सेवन भी ना करें दोस्तों, पित्र पक्ष के दोरान बासी भोजन ना करें। इन सोलह दिनों में बासी भोजन शैतान को प्राप्त होता है। कि पित्रपक्ष के दौरान पित्र किसी भी रूप में द्वार पर आ जाते हैं, और अगर ऐसे में आप पितरों को बासी भोजन दे देंगे, तो इससे आपको पित्र दोश लगेगा, इसी लिए इस बात का विशेश ध्यान रखें, ना तो आप बासी भोजन करें और ना ही क किसी को दें, दोस्तों, पित्रपक्ष के दौरान अपने खुद के लिए वस्त्र नहीं खरीदने चाहिए, इन सोलह दिनों में आप वस्त्रों का दान कर सकते हैं, पर अपने लिए कभी वस्त्र ना खरीदें, इस दिन नए वस्त्र खरीदना अशुभ माना जाता है, पित् पित्र नाराज होकर चले जाएंगे। पित्र पक्ष के दौरान घर में रोना नहीं चाहिए। इससे भी पित्र दोश लगता है। इन सोलह दिनों के अंदर खुशी-खुशी पितरों का स्वागत करना चाहिए। उनका आशीरवाद प्राप्त करना चाहिए। खीर आदी बनाई जाती है। पितरों को खीर बहुत पसंद आती है। खीर खाकर हमारे पित्र हमें धेरों आशीरवाद देते हैं। पित्र पक्ष के दौरान आप स्वयम दाल, चावल, रोटी आदी खा सकते हैं पर पितरों को ये चीज़ें ना दें। लेकिन याद रहे पि पित्र पक्ष के दौरान घर में मसूर की दाल नहीं खानी चाहिए। शास्त्रों में इसे वर्जित बताया गया है। दोस्तों, मसूर की दाल के अलावा पित्र पक्ष के दौरान काले नमक, काले जीरे का सेवन भी नहीं करना चाहिए और ना ही ब्राह्मन भोजन में इन च चीजों को खाना और खिलाना दोनों ही वर्जित होता है। श्राद्ध पक्ष के दौरान पितरों के भोजन में नीम्बू नहीं डाला जाता। आप स्वयम नीम्बू का सेवन कर सकते हैं, लेकिन पितरों के भोजन में ब्राह्मन भोजन में नीम्बू ना डालें। पित्र प चीजें आप अपने घर में ही बना कर खा सकते हैं। दोस्तों पितर पक्ष के दोरान गाय के दूध का सेवन करने से बचना चाहिए। खास तौर पर वो गाय जिसने हाल ही में बच्चे को जन्म दिया हो। ऐसी गाय के दूध का सेवन भूल कर भी ना करें। पित्र पक्ष के दौरान खीर अवश्य ही बनाई जाती है और खीर का पितरों को ब्राह्मनों को भोग लगाया जाता है। इसलिए आप पित्र पक्ष के दौरान दूध से ही खीर बनाकर उसका भोग लगाकर प्रसाद के रूप में उसे ग्रहन कर सकते हैं। लेकिन खाली पित्र पक्ष के दौरान कड़ी बनाना और खाना भी वर्जित होता है। इस बात का विशेश ध्यान रखें। पित्र पक्ष के दौरान कुर्थी की दाल का भी सेवन ना करें। दोस्तों, ध्यान रखें। पितर पक्ष के दौरान आप पितरों के लिए जो भी भोजन बन पितरों के नाम से भोजन दें, उस भोजन में थोड़े से काले तिल अवश्य ही डालें। पितरों के दोरान गलती से भी अपने पडोसियों का भोजन भी कभी नहीं खाना चाहिए। पितरों के लिए अगर आप बहुत सारे व्यंजन ना बना पाए या आपकी परिस्थिति इस अनुकूल ना हो, तो पितरों की त्रिप्ति के लिए आपको दूध और चीनी से बनी खीर बनानी चाहिए। जिसमें सूखे मेवे डाल कर पितरों को परोसें। इस व्यंजन से उन्हें सबसे ज्यादा आनंद मिलता है और वे प्रसन्न होकर आपके द्वार से लोटते हैं। दूसरी है कद्दू की सबजी। गरुड पुरान के अनुसार कद्दू की सबजी पितरों को बहुत अधिक प्रिय होती है। कद्दू एक सात्विक व्यंजन है जो श्राद्ध प्रसाद में अकसर परोसा जाता है। अगर आप भी श्राद्ध का भोजन बना रहे हैं तो कद्दू की सबजी अवश्य बनाएं और पितरों का आहवान करते हुए उन्हें अरपन करें। तीसरा है शुद्ध घी की रोटी। जी हाँ, शुद्ध घी से बनी रोटी अवश्य बनाएं और अपने पितरों को याद करते हुए एक रोटी कोए को और दो छोटी रोटियां बना कर गाय और कुत्ते को खिलाएं, इनसे पितर जीज भी रूप में धर्ती पर उपस्थि वित्रिप्त होकर आपको अवश्य आशीरवाद प्रदान करेंगे। मीठे केसर वाले चावल, काले चने और बेसन से बनी चीजें भी पितरों के लिए बनाई जाए तो पितर प्रसन्न होकर उन्हें ग्रहन करते हैं। बिना स्नान आपको पितर भोजन नहीं बनाना चाहिए और जो स्त्री मासिक धर्म में हो उस वक्त भी उन्हें पितर भोजन को नहीं बनाना चाहिए। पितर भोजन बनाने से पहले रसोई घर को गंगा जल से और यदि गंगा जल ना हो तो साधारन जल छिड़क कर पहले स्वच कर लेना चाहिए। और उसके बाद भोजन बनाने से पहले ओम पितर देवाय नमा या ओम वासुदेवाय नम इन मंत्रों का उच्चारण करके ही भोजन बनाना आरंभ करना चाहिए। आईए, अब जानते हैं कैसा भोजन नहीं बनाना चाहिए. कई लोग मानते हैं कि उनके पितरों को मानसाहर भोजन पसंद था, तो उन्हें पित्र श्राध्ध पर मानसाहारी बना कर खिलाना चाहिए. किन्तु पित्र लोक में प्रवेश के पश्चात, पितरों का भोजन सात् इसलिए उनके श्राद्ध या भोजन में तामसिक व्यंजन का प्रयोग कदापी नहीं करना चाहिए। इसलिए भोजन को मीठा और सात्विक बनाना चाहिए जिससे पित्र उन्हें आसानी से ग्रहन कर पाए। पित्र पक्ष के पूरे मास में अवश्य करें जिनसे पित्र प्यासे ही पित्र लोक में ना जाए। इस प्रकार से आप अपने पित्रों को भोजन खिला कर संतुष्ट कर सकते हैं। दोस्तों, अब जानते हैं, इन सोलह दिनों में पित्र पक्ष के दिन कितना भी जरूरी क्यों न हो जाए। कोई आप से इन चीजों को उधार मांगे, तो पित्र पक्ष के दौरान भूल कर भी ये चार चीजें कभी किसी को ना दें। अन्यथा आपके परिवार में कंगाली देखने को मिल सकती है। आपके पित्र आपके घर का त्याग कर सकते हैं, वो रूस्ट हो जाएंगे, लग हर व्यक्ति के जीवन में जरूरी सा हो जाता है, कोई किसी को उधार देता है, तो इस बात के लिए कि उन्हें उनके जीवन में अच्छी चीजें वापस प्राप्त हो सके, तो इसकी वजह से उधार देते हैं, तो कुछ व्यक्ति सामाजिक सरोकार निभाने के लिए उधार देते हैं। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं, खास तोर पर पितरपक्ष के दौरान, अगर आप ऐसा करते हैं, तो आपके जीवन में कंगाली विद्यमान हो जाती है, इसीलिए कम से कम पितरपक्ष के दिनों में तो ऐसा ना करें। सिक्का या रुपया पैसा या फिर आशीरवाद के तौर में दी गई कोई कीमती चीज या कोई धार्मिक वस्तू या किसी भी प्रकार की कोई निशानी और भगवान से जुड़ी पूजा की सामगरी आप भूल कर भी किसी को उधार या फिर दान के तौर पर कभी ना दें, क् इससे पित्र दोश लगता है और आपको वो नहीं प्राप्त हो पाता, जो आपके पूरवज यानि आपके पित्र जो आपके लिए करने वाले थे, तो सबसे पहले आपको इस बात का ध्यान जरूर रखना चाहिए, बुजुर्गों द्वारा कोई सम्मान में मिली चीज कभ इसी तरह पित्र पक्ष को धन से भी जोडा जाता है, पित्र पक्ष के दोरान हमारे पूरवज साक्षात धरती पर आते हैं और उनका आगमन हमारे घर में होता है, और उनका आशीरवाद सुख सम्रिध्धि में बदल जाता है, धन वैभव की प्राप्ती होती है, तो इस ब आपको किसी अन्य व्यक्ति से उधार भी नहीं लेना चाहिए। ऐसी मान्यता है कि पित्रपक्ष के दौरान आप जो पैसा उधार देते हैं या लेते हैं तो वो धन कभी लोट कर नहीं आता बलकि इस समय धन देने वाला और लेने वाला दोनों कर्ज में डूब जाते हैं। तोर पर सफेद चीजें चड़ाई जाती हैं। इस बात का ध्यान रखें। पित्रपक्ष के दिन हमारे पूर्वजों को चड़ाने के अलावा कोई व्यक्ति एकदम सुबह सुबह के समय आप से दूध, दही, छाच या फिर संध्याकाल के समय में उधार मांगने के लिए या फिर ऐसे ही मांगने के लिए आ जाता है, तो आपको भूल कर भी किसी अन्य व्यक्ति को नहीं देना चाहिए। अगर आप अपने पूर्वजों को चड़ाने के अलावा कोई ऐसा काम करते हैं, तो मान लीजिए आपके पूर्वज नाराज हो जाएंगे और साक्षात आ आपको अपने पितरों का क्रोध का सामना करना पड़ेगा, इसी लिए पितर पक्ष के दौरान कोई भी लेन देन ना करें। और थोड़े से तिल मिलाकर पीपल की जड़ में चड़ाने से हमेशा के लिए पितर दोश समाप्त हो जाता है। इसी से लेनी भी नहीं चाहिए अगर किसी व्यक्ती का समय अच्छा है या आपका भी समय अच्छा चल रहा है। और अगर आप किसी अन्य व्यक्ती को अपना समय दे देते हैं तो आपको आने वाले समय के अंदर अच्छे परिणाम देखने को नहीं मिलते हैं। इस बात का आपको जरूर ध्यान रखना चाहिए। इन दोनों समय में आपको घर की सम्रिध्य दूसरों को भूल कर भी कभी नहीं देना चाहिए। इस से हमारे पूर्वज नाराज हो जाते हैं। और लग जाता है पित्र दोश। माना जाता है कि अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके घर की सुख, सम्रिध्य तथा माता लक्ष्मी दूसरों के घर चली जाती हैं। और वही हमारे पूर्वज भी घर में आते आते वापस लोट जाते हैं। और आपको उसका अच्छा परिणाम देखने को नहीं मिलता। दोस्तों, दान पुन्य करना हिंदुस्तान की परंपरा रही है। हर व्यक्ति दान पुन्य करके पित्र पक्ष का लाभ उठाता है तथा उनका आशीरवाद प्राप्त करता है। लेकिन खास तोर पर पित्र पक्ष के दौरान आपको दो प्रकार के वस्त्र ना तो खरीद कर लाने चाहिए और ना ही किसी व्यक्ति को देना चाहिए। इसके अंदर पहली चीज तो है काले और सफेद कपड़े। तो आपको पितरों का श्राप लगता है और ये आपके जीवन को प्रभावित करता है। ऐसे में जीवन में दुख आ जाते हैं तो इसी वजह से इसका ध्यान रखना चाहिए। विशेश तोर पर काले कपड़े आप किसी को भी दान के तोर पर कभी मत देना। इस दिन थोड़े बहुत फटे कपड़े भी दान नहीं देना चाहिए। ऐसी मान्यता है कि अगर आप ऐसा करते हैं तो सामने वाले व्यक्ति के जीवन में कंगाली आ जाती है और देने वाले व्यक्ति के जीवन में राहु दोश लग जाता है और साथ ही साथ हमारे पित्र हम से क्रोधित होने लगते हैं। तो इस बात का आपको जरूर ध्यान रखना चाहिए। पित्र पक्ष के दौरान अपने लिए नहीं, दूसरों को देने के लिए वस्त्र खरीदने चाहिए औ लेकिन काला कपड़ा दान ना करें। सफेद कपड़ा दान करना बहुत ही शुभ और मंगलकारी माना जाता है। दोस्तों, पित्र पक्ष के दौरान नमक का दान हर हाल में आपको करना चाहिए। नमक का दान गुप्त दान माना जाता है। अगर आपको सुख सम्रिध्धि की इच्छा है और आपको अपने पूर्वजों की कृपा पाना है, तो पित्रपक्ष के दोरान नमक का दान करना ना भूले, नमक का दान करने से पहले उसमें दक्षिना अवश्य डालें तथा थोड़े चावल भी दान करें, नमक का दान सर्वश्रेष्ठ और मंगलकारी मान जाता है, आप रातों रात अपना भाग्य बदल सकते हैं, कच्चे दाल, चावल, नमक आदी दान करने से तथा उसमें थोड़े तिल डालने से हमारे पूर्वज हमें आशीरवात देते हैं और धन से माला माल बना देते हैं, दोस्तों, अगर आप महादेव की कृपा प्रा